खबर बिजनौर से, दबंगों ने चलाई गोली। जनपद बिजनौर के थाना चांदपुर क्षेत्र के ग्राम घनसुरपुर में बीती रात्रि लगभग नौ बजे तीन नकाबपोश बदमाशों ने घर में घुसकर गोली चलाई। गनीमत रही गोली किसी को नहीं लगी, लेकिन गोली दरवाजे को चीरते हुए कमरे में रखी गेहूं भरने की टीन की टंकी को भी पार कर दीवार में जा लगी, जिससे ग्रामीणों में अफरा तफरी का माहौल बन गया, जिसकी पीड़ित ने डायल एकसौ बारह को कॉल की, लेकिन कई बार संपर्क करने पर भी संपर्क नहीं हुआ। तब पीड़ित ने दस छियत्तर पर संपर्क किया, जिसके माध्यम से पुलिस को सूचना दी गई। खबर भेजे जाने तक इस मामले में पीड़ित की ओर से अभी तक पुलिस को तहरीर नहीं दी गई है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मौके की जांच पड़ताल की। फिलहाल पुलिस गंभीरता से जांच में जुटी हुई है। आपको बता दें, ये पूरा मामला जनपद बिजनौर के थाना चांदपुर इलाके के गांव घंसुरपुर का है, जहां पर तीन नकाबपोश बदमाशों ने घर में घुसकर गोली चलाकर गांव में दहशत फैला दी और मौके से फरार हो गए। वहीं पीड़ितों ने बताया कि घर के सभी सदस्य छत पर बने कमरे में सो रहे थे। कमलेश और प्रदीप ने बताया कि वो टॉयलेट के लिए गए थे, अचानक गोली लगने से वो डर गए। उन्होंने बताया दो बार गोली चली जो कमरे के किवाड़ में लगी और किवाड़ को गोली पार कर कमरे में रखी गेहूं भरने वाली टीन की कोठी को पार कर दीवार में जा लगी। गोली चलने से इलाके में हड़कंप मच गया। मौके पर आसपास के लोग इकट्ठा हो गए। परिजनों द्वारा डायल एकसौ बारह और jalilpur पुलिस को घटना के बारे में सूचना दी गई। वहीं सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच पड़ताल की। समाचार भेजे जाने तक पीड़ितों की ओर से पुलिस को कोई शिकायत पत्र नहीं दिया गया है। वहीं परिजनों का कहना है कि गांव के ही किसी व्यक्ति से जमीन को भी लेकर विवाद चला आ रहा है। हालांकि पीड़ितों का कहना है कि बदमाश अपने चेहरे पर नकाब पहने हुए थे, जिसकी वजह से उनकी पहचान नहीं हो सकी। अब क्या सच है ये तो मामले की जांच के बाद ही पता चल पाएगा।
क्या नाम है आपका?
कमलेश।
कहाँ की रहने वाली है आप?
घनसोलपुर की।
क्या घटना घटी आपके यहाँ पर?
मेरे ही लड़के आए थे कल दीपावली को, साल भर में एक ही दफ़ा आते हैं। अब धमकी पहले भी दी थी मुझे, अगर तेरे बालकों को ज़रूर देखना, जरा सा लफड़ा ज़मीन का चल रहा था। और मेरे बालक आए तो हम सब ऊपर लौट गए थे। अब वो बेटा नीचे थे और लड़का छुट्टी करने जगह बस घर में कोई बड़ा था लौंडा, यदि उन्होंने जब बंदूक तनाई तो लौंडा ने के बाहर दे लिए दो फायरिंग कर को, और भोसड़ी वाले तो मैं देखेंगे, और इतने में ही वे भाग गए। हम ऊपर से निकलना नहीं चाह पड़े।
धमकी किसने दी थी?
धमकी दी थी जिन्होंने ज़मीन ली है। ज़मीन का मसला है पच्चीस साल हो गए मुझे इसमें कब्जा करो हो पच्चीस साल पहले मैंने अट्ठाईस हज़ार में दो बीघे की ज़मीन ले ली थी घसीटा सा। अब हम बोले मैं बैनामा अना सीलिंग की ज़मीन है इसका बैनामा नहीं होने का तो बैनामा नहीं करा था। अना रह रहा जा कोई परेशानी ना है ना तेरा कब्जा है लाइटिंग बनवाई थी सरकार की वे भी मेरी ढा गए पेड़े भी कटवा दिए थे। मैंने लड़के को चोट लगी थी चार सौ पेड़े मैंने जद कटवाए थे और गाँव को सबको पता है।
रात जो ये लोग आए थे आपने पुलिस को सूचना दी थी?
हाँ सोच वो दी थी खबर दी थी पुलिस वालों को आए थे। और वह क्या कहते हैं ना सुबह तक हम पता देंगे और अभी तक वे आए नहीं।
आपने पुलिस को लिखित में कोई सूचना दी है?
अभी तक नहीं दी। हम Bijnor गए थे तो Bijnor भी यही होया रात में ना तुम पहले हूँ जाओ चांदपुर थाने में। हूँ गए तो हूँ एप्लीकेशन हमारी किसी ने लिखी नहीं अन सुबह हो।
अब आप क्या चाहते हैं?
अब हम यो चाहते हैं देखो मेरे बच्चे सुख शांति से रहे कोई लड़ाई झगड़ा ना हो और जो ज़मीन का मसला है यो मेरा हिल हो जाओ।
Bijnor से रविंद्र कुमार की रिपोर्ट, JK NEWS.